नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके एपनी यूट्यूब चैनल गौर्मेंट जाब पर प्रिसन पर है दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि यहाँ पर मैं 15 डी रिविजन प्लान चला रहा हूं करामपिका सदिकारी के लिए तो अभी समय हुआ है 11 वजे और 11 वजे यह चीज यहाँ पर हम जानेगे और दूसरा टापिक आज हम जानेगे कि उत्तर प्रदिस में इस्तित प्रमुख जीले इन दो टापिक के बारे में हम लोग आज यहाँ पर इस लिस्ट में देखेंगे और पढ़ेंगे कल मने आप लोगों को उत्तर प्रदिस की नदियों स इसको नोट कर लिजेगा क्योंकि इससे भी questions आपके बन सकते हैं तो अगर हम दोस्तों यहां पर बात करते हैं कि उत्तरप्रदेश की सबसे लंबी नदी जो कि मैंने कल आपको डिस्कस किया था तो वो है आपकी गंगा नदी और इसका जो उत्तरप्रदेश में यह उत्तरा खंड में है और इसकी जो लंबाई है यह है 2525 किलो मेटर ठीक है नेक्स दोस्तों आपका जो है यमुना और यमुना जो है ये उत्राखंड में इसका भी उत्गम इस्थाल क्या है उत्राखंड और इसकी जो लंबाई है ये आपका है 1376 किलोमेटर अगला कोश्चन है आपका घागरा घागरा का जो उद्गम है वो है तिबबत और इसकी लंबाई है 1080 किलो मेटर नेक्स आपकी है चंबल चंबल नदी जोकी मद्यप्रदेश में पड़ती है और इसकी लंबाई है आपकी 1050 किलो मेटर नेक्स आपकी नदी है सोन नदी इसका उद्गम स्थान है मद्यप्रदेश और इसकी जो लंबाई है ये आपकी है 780 किलो मेटर अगला है यहाँ पर राम गंगा नदी इसका जो उद्गम स्थान है ये है उत्राखंड और इसकी लंबाई है 690 किलो मेटर नेकस्ट नदी है आपकी राप्ती नदी इसका उद्गम स्थान है नेपाल और इसका जो लंबाई है वो है 640 kilometres अगली नदी है जो आपकी वो है आपकी बेतवा नदी इसका जो उद्गम स्थान है यह मद्यपदेश और इसकी लंबाई है पांसो नबेश किलो मेटर नेक्स नदी आपकी है गोमती नदी ये आपकी उत्तर प्रदेश इसका उत्गम स्थान है या निकली है नदी और इसकी लंबाई आपकी है 940 किलो मेटर ठीक है अगली नदी आपकी यहाँ पर है केन नदी केन नदी जो की मद्यप्रदेश में इसका उत्गम स्थान है और इस जारक सारदा नदी सारदा नदी आप अच्छे से जानते होंगे और इसकी लंबाई इसका जो उद्गम स्थान है यह है आपका उत्राखंड और इसकी लंबाई है 350 किलो मेटर दोसो यह सारी की सारी नदिया मैंने जो बताई यह उत्तरप्रदेश में भी पाई जाते हैं और यह उत्तरप्रदेश की कुछ महतरपूर्ण नदिया है और इनके उत्गम स्थान के बारे में मैंने भी आप लोगको बताया और उनकी लंबाई क्या है यह आपको बताई इससे आप लोगों को यहाँ पर पता चला कि जो सबसे लंबी जदी है उत्तरब्धिस में वो है गंगा निदी जिसके लंबाई है 2525 मेटर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अगला हम बढ़ेंगे यहाँ पर उत्तरब्धिस से इस्तित प्रोग जीलों के बारे में और उनका स्थान की जीले कहाँ पर हैं ठीक है यह क्वेश्चन आप जीलों से समदीत क्वेश्चन से आपके एकजाम से में में काफी बार देखा ह और कई सरी कुष्चन जिस पर एक काधा जरूर बनता है तो चली देख लेते हैं तो यहाँ पर पहला है कीठम जील ठीक है जिसे हम सुर्च सरोवर भी बोलते हैं यह आपकी आग्रा में इस्तित है अगला है सुरहा ताल जील यह आपकी बलिया में इस्तित है नेक्स्ट आपका है बडा ताल जिसे गोखुर बोलते हैं यह आपका साजहापुर में इस्तित है नेक्स्ट है आपका भूंग ताल जिसे विसेथा बोलते हैं जे आपकी राइबरेली में इस्तित है अगला है आपका बरुवा सागर जील जो की आपकी जहांसी में इस्तित है नेक्स् आपका है मदन सागर जो कि आपके महोबा में श्तित है नेक्स्ट है आपका राजा का बांध ये आपका सुल्तानपूर में श्तित है अगला है आपका तांदा डरी ताल जो कि आपके मिर्जापूर में श्तित है नेक्स्ट है आपकी अंधी ताल जो कि आपका वनारस में स्तित है अगला है आपका यहाँ पर बेला सागर कृतिम जील जो की है तो यह बेला सागर एक कृतिम जील है याद रखीगा और यह एक्जामे कई बार पूछी गई है तो यह आपकी महोबा में स्तित है नेक्स्ट है आपकी मोती जील ये भी एक्जाम में कई बार पूची गी है ये आपकी कानपूर में इस्ती थे अगले है आपकी चित्तावरा जील जो की बहराइच में इस्ती थे नेक्स्ट है आपकी रामगढ़ ताल जो की आपका गोरखपूर में इस्ती थे ठीके अगला है आपका दर्वान जील जो कि आपका फैज़ाबाद में इस्ती थे और नेक्स्ट आपका सेखा जील जो कि आपकी अलिगर में इस्ती थे तो दोस्तों ये सारे पॉइंट आप नोट कर लीजिए बहुत ही महत्पोर्ड यहापर मैंने पॉइंट्स बताये हैं तो आज के लिए अगले वीडियो में दोस्तों अगले जो नेक्स्ट वीडियो इसका होगा यानि कि दे थ्री का जो वीडियो होगा तो उसमें दोस्तों हम लोग यहापर नदी से लेटर रफी दो चार क्वेशन्स देखे हुई हैं उनको देखेंगे और उसके बाद हम टापिक टच करेंग वन एवं प्राकरति कोनसपतियां ठीक है उनसे समधित कोश्चन सुत्रपदेश के हम यहाँ पर डिसकस करेंगे तो यह सीरीज कंटिनियू आपकी जारी रहेगी साम को पांच बजे आपको समान ग्यान का क्विज मिल जाएगा और साम के आट बजे आपको समान हिंदी का क् फिर देखते हैं आगले वीडियो में मिलते हैं आप लोगों के साथ सामान ग्यान में और 15 डे में हम सारी चीज़ें रिवाइज करेंगे तो अगर आपको यह वीडियो प्रसंद आ रहे हैं तो सजरूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ तकिली थैंक्स वरचिंग